आज की वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं डीएमएक्स मिक्सचर के हेल्प से कैसे आप आरजीबी एलईडी स्ट्रिप को चलाने वाले हैं। तो ये हमारा जो है डीएमएक्स CONTROLLER है, जो कि डीएमएक्स 512 मिक्सचर से आपको आरजीबी आउटपुट देने वाला है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आरजीबी ये आपको तीन स्लॉट मिल रहे हैं, जिसमें कि हमें आरजीबी एलईडी स्ट्रिप कनेक्ट करने होते हैं। और मैं मिक्सचर दिखा दूँ आपको, तो ये हमारा डी डीएमएक्स मिक्सचर है, जो कि पार लाइट और सार्पी लाइट इन सब चीज़ों में हम लोग यूज करते हैं। तो इससे हम लोग चला करके देखेंगे डायरेक्ट एलईडी स्ट्रिप। नमस्कार दोस्तों, मैं रवि गुप्ता आप सभी का स्वागत करता हूं Koshi Electronics में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको एलईडी से रिलेटेड लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का अपडेट मिलता रहे। ये जो है W S two four L U A, ये आपको जो है D M X to R G B strip चलाने के लिए CONTROLLER है। इसका कॉस्टिंग जो है अप्रॉक्स पाँच हज़ार पाँच पचपन सौ रुपये के आसपास आता है। इसमें जो है टोटल आपको जो है टोटल जो है आठ आउटपुट देखने के लिए मिलते हैं। और यहाँ पे आप देख पाएंगे D M X in and D M X out, मतलब डीएमएक्स मिक्सचर से जो आपको सिग्नल आएंगे उसको इसमें कनेक्ट करने हैं। और फिर जो है आप इससे एक से ज़्यादा CONTROLLER को आपस में सिंक्रोनाइज कर सकते हैं डीएमएक्स आउट के थ्रू। और एक CONTROLLER में जो है आपको आठ आउटपुट देखने के लिए मिल रहे हैं, चार इधर है और चार इधर है, ठीक है। और यहाँ पे जैसा कि इसका मॉडल नंबर है three A, three A represent करता है कि ये मैक्सिमम तीन एम्पियर का लोड एक पोर्ट पे आपको चला सकता है। इससे मैक्सिमम तीन एम्पियर के लोड चला सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा स्ट्रिप चलानी है तो आपको CONTROLLER ज़्यादा यूज करना होगा। और जो है अब चलते हैं इसके कनेक्शन की ओर, और, और हम जो है आपको R G B L E D strip चला करके दिखाएंगे। और इसमें कुछ स्विचेस हैं, इसमें क्या-क्या फीचर्स हैं, इसके कनेक्शन को देखेंगे हम लोग कि इसको कैसे कनेक्ट करते हैं और कौन सा स्विच किस काम के लिए है। विदाउट मिक्सचर से भी आप इसे आरजीबी चला सकते हैं, उसके लिए क्या करना है तो वो हम लोग देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं वायरिंग की ओर। दोस्तों हम लोग आ गए हैं अब इसके कनेक्शन की ओर और समझेंगे इसे कैसे कनेक्ट करते हैं। यहाँ पे देखिए हमारे पास मिक्सचर हैं, एक्सएलआर केबल है, पावर सप्लाई है बारह वोल्ट का। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस CONTROLLER को पावर सप्लाई से कनेक्ट करने वाले हैं। तो ये हमारा हो गया पावर सप्लाई। तो यहाँ पे आपको जो है इनपुट दिया हुआ है, ठीक है। तो इनपुट में प्लस और माइनस आपको कनेक्ट करने हैं। तो यहाँ पे देखिए इनपुट में डीसी पाँच वोल्ट से लेके चौबीस वोल्ट तक का आपको ऑप्शन मिल रहा है। It means कि आप पाँच वोल्ट के भी <clears throat> स्ट्रिप चला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे भी प्लस कनेक्ट कर दे रहा हूँ और ये रहा हमारा <clears throat> we minus, ठीक है। कनेक्ट करते समय पोलैरिटी का ध्यान रखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप ध्यान नहीं रखेंगे तो आपके एलईडी ख़राब हो सकते हैं।
तो और ये हमारा डीएमएक्स का मिक्सचर है, तो इसमें हम लोग एक्सएलआर केबल लगा लेंगे और इसे भी पावर देने के लिए हमारे पास एडेप्टर है, तो मैं इसे भी पावर दे देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इसे पावर दे रहा हूँ। जैसे ही आप इसे पावर देंगे तो इसके अंदर का रेड एलईडी ग्लो करेगा। तो आपको यहाँ देखिए, मैं पोर्ट नंबर वन में यहाँ पे आउट वन में और एलईडी स्ट्रिप लगाने वाला हूँ। तो मैंने पहले से कनेक्शन कर रखा है। ये हमारा <clears throat> आरजीबी स्ट्रिप है, आप देख सकते हैं। इसमें लिखा है बारह volt, green colour, red colour, blue colour. तो ये हमारा आरजीबी स्ट्रिप है। <clears throat> अगर आपके पास मिक्सचर नहीं है या मिक्सचर में प्रॉब्लम आ गया तो आप इसे कैसे चलाएंगे? <clears throat> तो यहाँ पे इसके यूज़र मैनुअल में जब भी आप देखेंगे तो आपको आ, मिलेगा कि यहाँ पे जो है दस स्विच हैं। दस स्विच में से दस नंबर स्विच को ऑन करना है आपको, ठीक है। दस नंबर स्विच को ऑन करना है। ये हमारा पावर दस नंबर स्विच को ऑन करेंगे हर एक, उसके बाद एक नंबर स्विच आपका रेड है। हर एक स्विच जो है अलग अलग कलर को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ऐसे करके आप वन से लेके सात तक आपको <clears throat> अलग अलग कलर मिल जाते हैं, ठीक है, जिस भी कलर में चलाने हैं। अगर आपको इसके इसे ब्लिंकिंग में चलाने हैं तो यहाँ पे देखिए ये ब्लिंक वाला चल रहा है इफेक्ट। इसके स्पीड को कंट्रोल करने के लिए आप एक से लेके सात तक प्रेस कर सकते हैं। आप ये देखिए स्मूथली हो गया। थोड़ा ज़्यादा स्लो करना है तो आप ये दो नंबर प्रेस करेंगे तो आप देखिए धीरे धीरे कलर चेंज हो रहे हैं। तो इस तरीके से जो है आपको एक से लेके आठ तक स्पीड कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। अभी जो आप लाइट देख रहे हैं कि डायरेक्ट जंप कर रहा है, स्मूथली जंप कर रहा है। अगर आपको डायरेक्ट जंप कराने हैं तो आपको क्या करने होंगे, आठ नंबर स्विच प्रेस करने होंगे। आप देखिए यहाँ पे ये डायरेक्ट लाइट जंप कर रहे हैं, फेडिंग नहीं आ रहा है। इसका स्पीड के लिए हम लोग अलग अलग बटन को प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे, ये तो इसके इनबिल्ट इफ़ेक्ट्स आ गए। अब जो हम लोग इसके डीएमएक्स इफ़ेक्ट को समझेंगे कि कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ जो डीएमएक्स इन है इसमें वायर जोड़ने होंगे। तो मैंने एक्सएलआर केबल से ये कनेक्टर में वायर लगा लिया है। तो मैं इसे प्लग कर लेता हूँ।
तो मैंने इसे प्लग कर लिए हैं, ठीक है। उसके बाद जो है आपको इसको डी एम एक्स मोड में डालने होंगे। तो ये दस नंबर जो पिन हमने ऑन किया था उसे ऑफ़ करने होंगे और इन सबको भी ऑफ़ कर लेते हैं, ठीक है। अब जो है आपको आ, मैं बता दूं कि इसमें जो है आप कनेक्शन जो है यहाँ पे देखिए लिखा है डी प्लस डी माइनस और ग्राउंड। ये वाला कनेक्शन आप कहाँ से लेकर आएंगे? ये वाला कनेक्शन जो है मैं आपके लिए ड्राइंग करके रखा हूँ। ये जो एक्सएलआर के तीन पिन होते हैं सब पे एक नंबर लिखा होता है वन टू थ्री। जो वन नंबर का आपका आउटपुट होगा एक्सएलआर सॉकेट का वो आपके ग्राउंड में जाएंगी, तो इसके ग्राउंड में मैंने जोड़ दिया है। दो नंबर आपका डेटा माइनस है और तीन नंबर डेटा प्लस है। तो एक्सएलआर पिन में जो है आप जो है आउटपुट निकालेंगे तो ये आपका जो तीन नंबर डेटा प्लस होगा, दो नंबर डेटा माइनस होगा, एक नंबर ग्राउंड होगा, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आप कनेक्शन कर लेंगे। <clears throat> उसके बाद जो है आपको आठ स्विच मिलते हैं। आठ स्विच में आपको एड्रेस सेट करने होते हैं। तो इसमें क्या है कि मैनुअली स्विच के अकॉर्डिंग एड्रेस सेट करने होते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि एड्रेस कैसे सेट करते हैं। दोस्तों आइए सीखते हैं हम लोग डी एम एक्स स्विच की सेटिंग। यहाँ पे देख पा रहे हैं कि आपको एक से लेके दस तक स्विच मिल रहे हैं, जिसमें कि आपको जो है एक से लेके मैं अभी एग्जांपल के लिए सात स्विच लेकर के आपको कुछ नंबर सेट करके दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो जो नंबर है एक दो तीन चार पाँच छः सात, मान के चलिए आपका स्विच है one two three four five six seven eight. अगर आप इसको ऑन करते हैं, ऑन करते हैं, ऑन का मतलब होता है वन, ऑफ करते हैं, ऑफ का मतलब होता है जीरो, ठीक है। और ये हर एक डिजिट को हम लोग जो है <clears throat> टू टू दी पावर, मतलब एक कोई चीज़ है, स्विच है, उसके दो कॉम्बिनेशन हो सकते हैं, एक या तो ऑन हो सकता है, दूसरा ऑफ हो सकता है। तो इसको जो है हम लोग जब भी स्विच ऑन करेंगे उसको इस फॉर्म में ऐड करते हैं, two to the power zero, two to the power one, two to the power two, two to the power three, ऐसे ऐसे करके आगे बढ़ते हैं। <clears throat> जो भी स्विच ऑन होगा, मान के चलिए हमें एक नंबर बनाने हैं, एक नंबर बनाने के लिए स्विच नंबर वन को ऑन करना है, बाकी सबको जीरो करना है, जीरो करना है, जीरो करना है, ठीक है। <clears throat> तो कोई भी चीज़ का पावर जीरो जो है आपको वन होता है, और टू टू दी पावर वन ये तो हमारा जीरो ही है, तो इसमें कुछ नहीं होगा, सब zero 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 zero.
ठीक है। अभी वन करने के लिए हमें जो है पहला स्विच ऑन रखना है। अगर दो करना है, दो करना है तो हमें ये रखना है कि दो नंबर स्विच ऑन करने हैं। पहला नंबर जीरो हो गया, दूसरा ऑन कर दिया, प्लस जीरो जीरो जीरो। अब इसमें क्या है, two to the power one, two zero plus, तो टोटल को आप जोड़ेंगे तो आपको दो नंबर मिलेंगे। अगर तीन बनाने हैं, आपको तीन नंबर बनाने हैं एड्रेस, तीन नंबर के लिए क्या चाहिए, एक तो वन चाहिए, एक तो टू चाहिए। तो पहला स्विच भी ऑन करेंगे प्लस दूसरा स्विच भी ऑन करेंगे, बाकी जीरो करेंगे। तो पहला स्विच के लिए two to the power zero, दूसरे के लिए two to the power one, plus ये सब ऑफ ही है। तो टू दी पावर जीरो, कोई भी चीज़ का पावर जीरो वो आपको वन होता है, टू का पावर वन टू होता है, प्लस जीरो प्लस जीरो, तो ये सबको ऐड करेंगे तो आपको थ्री मिलेगा। <clears throat> इस टाइप से जो है आप डीएमएक्स की एड्रेसिंग कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने अभी जो है एक नंबर स्विच पे इसको सेट करता हूँ डीएमएक्स चैनल वन पे, ठीक है। डीएमएक्स चैनल वन पे सेट सेट कर दिया इसके, और मैं यहाँ पे डीएमएक्स मिक्सचर को ऑन करता हूँ। तो ये हमारा देखिए मिक्सचर तो ऑन हो गया है, और जब भी आपको डीएमएक्स सिग्नल मिलेंगे तो ये आपका एलईडी ब्लिंक करेगा। तो अभी हम देख रहे हैं इसको ग्रो करके, तो हमारे आउटपुट आने चाहिए थे। सिग्नल तो आ रहा है लेकिन आउटपुट नहीं आ रहे हैं। तो आउटपुट क्यों नहीं आ रहे हैं, तो मैं अपने वायरिंग को चेक कर लेता हूँ, ठीक है। आउटपुट के लिए हमें यहाँ पे <clears throat> सिग्नल नंबर वन ऑन करने होंगे। <clears throat> तो यहाँ पे देखिए चैनल वन को हमने सिग्नल दिया, तो ये हमारा रेड ग्रीन ब्लू, ठीक है। ऐसे करके ये हमारा कोई भी कलर मिक्स कर सकते हैं हम। अगर हमें पिंक पिंक बनाने हैं तो रेड और ब्लू, ये पिंक हमारा हो गया। <clears throat> ऐसे करके अब हम जो है चैनल नंबर टू के लिए देख लेते हैं। चैनल नंबर टू के लिए हमें क्या करने होंगे, यहाँ पे जो है मैं आपको दिखा दूँ। चैनल नंबर टू के लिए हमें दो नंबर ऑन करने होंगे, ठीक है। तो हमने ये दो नंबर सेट कर दिया है और यहाँ पे हमारा डीएमएक्स सिग्नल आने लगा। तो यहाँ पे देखिए ये दो नंबर में, ये दो नंबर में ये शिफ्ट हो गया, ठीक है।
तो पहला चैनल पे मैंने हमारा यहाँ रेड आ रहा था, मैंने दूसरे एड्रेस पे सेट किया तो ये एक शिफ्ट हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप डी एम एक्स को, एल ई डी स्ट्रिप को इस controller के हेल्प से चला सकते हैं। तो दोस्तों होप सो आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, आपको कुछ नया सीखने के लिए मिला होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे। अगर आपको इसके बारे में और डिटेल कुछ जानना है तो आप नीचे कमेंट करें, इन फ्यूचर मैं उस पर वीडियो लेकर आऊँगा। Thank you, thank you for watching our videos.